बच्चों को सब्जियाँ खिलाना और एक हेल्दी नाश्ता देना बहुत ज़्यादा सरदर्द का काम होता है फ्रेंड्स, क्योंकि बच्चे जो हैं वो ऐसी चीज़ें खाते ही नहीं हैं, ना तो वो सब्जियाँ खाना पसंद करते हैं, ना ही कोई हेल्दी सा नाश्ता वो लेते हैं। लेकिन आज एक ऐसी रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ जिसे बनाने के बाद अगर आप अपने बच्चों को देंगे तो उनकी फेवरेट ये रेसिपी हो जाएगी। आप लोग देख सकते हो, देखने में जितना Tasty ये लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा Tasty ये बना है। और इसे आपके बच्चे एक बार खा लिया ना मतलब तो बार बार यही रेसिपी मांगेंगे। और जो सब्जियाँ वो नहीं खाते वो सब्जियाँ आप इसमें यूज़ कर सकते हो और सारी सब्जियाँ वो झटपट से खा भी जाएंगे और उनको ये नाश्ता भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए इस हेल्दी सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आएगी। अगर रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पे ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले कोई बर्तन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक कप भर के मैंने बेसन लिया है। कोई भी कप या कटोरी से आप यहाँ पे मेज़रमेंट कर सकते हो। अब उसके बाद यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक ले लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने एक चौथाई टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर लिया तो उसके अंदर हल्दी पाउडर डाल लेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करते जाएंगे और जो बैटर है उसे बनाते जाएंगे। बैटर आपको किस कंसिस्टेंसी का रखना है वो मैं आपको बता दूंगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड कीजिएगा ताकि इसके अंदर कोई भी गुठलियाँ वगैरह ना पड़े। तो यहाँ पर मैं एक स्मूथ सा बैटर इसका बना लूँगी और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की होनी चाहिए, नहीं एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर आपका होना चाहिए। अब यहाँ पर जो सब्जी आपके बच्चे नहीं खाते वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक गाजर को अच्छे से कद्दूकस कर लिया था, वो मैंने डाल दी है। उसके बाद थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च मैंने ली थी, वो भी इसके अंदर डाल देंगे। उसके बाद बारीक कटे हुए टमाटर लिए थे, वो भी डाल देंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैंने बारीक कट करके हरा धनिया लिया था, वो डाल दिया है। और उसके बाद थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अदरक मैंने यहाँ पे डाल दिए थे। अगर आपके बच्चे हरी मिर्च वगैरह नहीं खाते, आप उनको नहीं देते तो टोटली स्किप कर सकते हो या फिर क्वांटिटी यहाँ पे कम कर सकते हो। अब यहाँ पर सारी चीज़ें डालने के बाद अच्छे से इसको बैटर में मिला लेंगे, इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे अच्छे से इसको मिलाने के बाद फ्रेंड्स थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से मतलब एकदम से सब्जियाँ भी पानी छोड़ेंगी तो अच्छा सा सेट हो जाए। और यहाँ पर मैंने एक चौथाई टीस्पून के करीब आप देख सकते हो काली मिर्च का पाउडर लिया है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हेल्थ के लिए। तो यहाँ पे इसे डाल देंगे और अच्छे से इसे बैटर के अंदर मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हमने क्या किया है, एक पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पोर्शन करके जो बेसन का अभी हमने उस सब्जियों का मिक्स बनाया है वो डालते जाएंगे और इसको गोलाई में इस तरीके से फैलाते जाएंगे। और जितनी भी मतलब मात्रा आपके यहाँ पे आएगी, जितने भी आपका जो नाश्ता है वो बनेगा वो आपको यहाँ पे रखते जाना है। तो यहाँ पे चार एक बार में यहाँ पे मेरे पास बने थे, तो यहाँ पे मैंने चार जो थे वो बना लिए थे। अभी एक साइड से इसको सिकने देंगे थोड़ी देर के लिए ढक करके, मतलब ताकि अच्छे से पक जाए। जब ये ऊपर से ड्राई हो जाएंगे तब हमें इन्हें पलटना है, अभी इसको नहीं पलटेंगे। तो जब ऊपर से ड्राई हो जाएंगे तब मैं आपको पलट के दिखा देती हूँ।
तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो ऊपर से बहुत अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। आप लोग इन्हें छू के देख सकते हो। तो देखिए बिल्कुल भी टच करने पे उंगली पे नहीं लगा है। तो इसी टाइम पे हमें इन्हें पलट देना है। तो देखिए यहाँ पे मैं इनको पलट दूंगी अच्छे से। तो सारे जितने भी मैंने यहाँ पे जो हमारा बेसन का नाश्ता बनाया है उसे मैं अच्छे से पलट दूंगी। थोड़ा बहुत अगर चिपक भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन वैसे भी आराम से उतर जाएंगे। जब इन्हें हम पलट लेंगे तो थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर लेना है साइड में, ताकि ये दूसरी साइड से नीचे ना चिपके। तो यहाँ पे तेल डाल के दोनों साइड से हम अच्छे से पका लेंगे। दूसरी साइड से हमें इसे एक से दो मिनट के लिए पकाना है लो फ्लेम पे। दोनों साइड से पकाने के बाद हमारा जो नाश्ता है वो बन के रेडी हो जाएगा। तो थोड़ा सा ऑयल मैंने डाल लिया था और देखिए हमारा नाश्ता जो है वो बन के रेडी हो चुका है। अभी हम लोग इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स हमारा नाश्ता बनके रेडी हो चुका है। आप लोग ये रेसिपी एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इतनी उम्मीद मुझे ज़रूर है फ्रेंड्स कि आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर से बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे बहुत ही अच्छी और हेल्दी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।